भारत में बहुत सी फैमिलीज़ ऐसी हैं जिनका परिवार बहुत बड़ा है और बड़ी फैमिली के लिए उनको या तो 7 सीटर या फिर 8 सीटर कार तो चाहिए होती ही है। तो आज हम ऐसी ही कुछ 7 सीटर कार्स की बात करेंगे जो कि बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है होंडा बी आर वी। एक 7 सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 9 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत शानदार है, डिसेंट लुक्स इस कार को दिया गया है, लेकिन डिसेंट लुक्स में ही ये कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स है, उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है, वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है 1.5 लीटर का आई वी टेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 121 bhp की पावर और 125 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही आपको इस कार में मिलता है। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। आपको स्पेस और कंफर्ट को लेकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। Seven inch infotainment system, auto AC, wireless charging, drive modes, panoramic sunroof, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। तो देखा जाए तो जिस भी फैमिली का बजट कम है और उनको एक कम बजट में एक 7 सीटर कार चाहिए तो वे इस कार के लिए वेट कर सकते हैं। ये जो कार ये दिसंबर 2023 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है टोयोटा रश। रश एक 7 सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार में आपको बहुत ही बढ़िया लुक्स और इसके जो लाइटिंग सेटअप है, मतलब जो इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है, वो भी यहाँ पर आपको प्रीमियम क्वालिटी की मिल जाती है। टोयोटा कंपनी ने किसी भी तरह की कंजूसी इस कार में नहीं की है। बात कर लेते हैं कार के इंजन की, तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। थर्ड रो में भी आपको बढ़िया स्पेस मिल जाती है और जो सेकंड रो है उसमें भी आपको बढ़िया लेग रूम और हेड रूम ऑफर करवा दिया जाता है। जो कार के सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं और जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी इस कार में आपको बहुत ही शानदार मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है टोयोटा वेलोज। वेलोज एक 7 सीटर एमपीवी है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। 11 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो इस कार का बेस्ट पार्ट है क्योंकि ये कार देखने में बहुत ही स्पोर्टी और मस्कुलर लगती है और इसकी जो लाइटिंग सेटअप है, मतलब जो इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी, जो विजिबिलिटी है, वो भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। कार में जो फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार मिल जाते हैं।
Heated and ventilated front seats, infotainment system, digital driver display, wireless phone charging, electric parking braking, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर एंड या फिर जनवरी स्टार्टिंग में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है होंडा पायलट। पायलट एक लग्जरी 7 सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार की जो लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे ये पता लगता है कि अंदर जो कंफर्टेबिलिटी है वो आपको बहुत ही अच्छी मिल जाती है। कार का लुक्स जो है वो बहुत ही शानदार, जो इसके इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग क्वालिटी है वो भी यहाँ पर आपको बढ़िया क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलने वाला है जो कि है एट स्पीड का ऑटोमेटिक। फोर व्हील ड्राइव में आपको ये वाली कार मिल जाती है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फीचर्स में आपको nine inch infotainment system, TFT driver display, riding modes भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, auto emergency braking, dual zone climate control, air purifier, arm rest, power adjustable seats, ADAS system, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है Hyundai Palisade। Palisade एक लग्जरी प्रीमियम 7 सीटर और 8 सीटर कॉन्फ़िगरेशन कार है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। कार की प्राइसिंग चालू होगी 25 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 35 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार, उसकी जो इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी है, जो वर्किंग है वो भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी मिल जाती है। किसी भी तरह की कंजूसी यहाँ पर Hyundai company ने इस कार को बनाने में नहीं की है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है टू लीटर का टर्बो पेट्रोल, जिसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलता है जो कि है टेन स्पीड का ऑटोमेटिक। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग या फिर आठ लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। 10.25 इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम और आपको मिलता है 10.25 इंच का एलसीडी इंस्ट्रूमेंट कंसोल ड्राइवर की तरफ, blind spot, heads up display, 360 degree camera, air purifier, dual zone climate control, dual auto AC, drive modes, wireless charging, ADAS system, इतने सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं कि मैं बता बता के थक जाऊंगा, लेकिन इस कार के फीचर्स खत्म नहीं होंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो फरवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है फोक्सवैगन एटलस। एटलस एक 7 सीटर प्रीमियम एसयूवी है जिसको एमक्यूबी प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। 25 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 35 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार और कार की जो लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि अंदर जो स्पेस और कंफर्टेबिलिटी है वो आपको अच्छी खासी मिल जाने वाली है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है 1.8 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलने वाला है जो कि है 8 स्पीड का ऑटोमेटिक। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी है। जब आप इस कार की सीट पर बैठोगे तो आपको एकदम राजा वाली फील आने वाली है। 12 inch infotainment system, Voice control, 360 degree camera, dual zone climate control, auto AC, wireless phone charging, ventilated front seats, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। Eight way driver adjustable seat, TFT driver display, बहुत सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये जो कार है ये कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन छह कार्स में से आप कौन सी 7 सीटर कार को लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.